मोबाइल गेमर्स के लिए अभी एक फेस्टिबल जैसा ही होगा क्यूंकि आ चुका है क्राफटन का मोस्ट पॉपुलर गेम बीजी आमाई इंडिया में जी हां बैटल ग्राउन्स मोबाइल इंडिया वर्जन 2.5 आ चुका है ये गेम आप डाउनलोड कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर या फिर एपल अप स्टोर से ये गेम बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है और इसके करीब-करीब 10 करोट एक्टिक प्लियर्स हैं जो हर दिन घंटो तक ये गेम खेलते हैं ये गेम इंडिया में बैन हो चुका था लेकिन अब इंडियन गॉप्लाइंस को फोलो करते हुए क्राफटर ने कमबैक किया है अब इसके जलते गेम में काफी look and feel चेंज हुआ है अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आये हो तो नीचे देवर सब्सक्राइब बटन को प्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए गेम की और बढ़ते हैं सबसे पहले आता है वार्निंग जब भी आप गेम को ओपन करते हैं आपको एक वार्निंग का मेसेज दिखता है जो बताता है कि it's not based on the real world and that it is a survival simulation game set in a virtual world हर मैच से पहले same audio message broadcast होता है और जब आप उसको agree करके ok press करते हैं उसके बाद ही आप मैच start कर सकते हो this is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life please play in moderation take frequent breaks and play responsibly second यहाँ बात करते हैं training ground की जी हाँ अगर आप पहली बार बीजिया माई खेल रहे हो और आपको गेम सीखना है तो आप training ground में जाकर सीख सकते हो इस पे आप shooting skills and vehicle handling सीख कर अपने skill को बढ़ा सकते हो और हाँ आपको सारे weapons and vehicles के options मिल जाते हैं तो देर किस बात की training करो और winner winner chicken dinner के लिए तयार रहो अब बात करते हैं free permanent costumes अपने comeback को celebrate करने के लिए crafting free और permanent costumes दे रहा है सबको जो भी BDMI rejoin कर रहे है या फिल पहली बार sign up कर रहे हैं ये costumes पहले आपको अपने पैसो से खरीदना होता था बट अब कुछ limited time के लिए आपको ये बिलकुल free में मिलेगा बट इसको पाने के लिए आपको कुछ tax complete करने पड़ेंगे जैसे आपको game में 5 minute तक survive रहना पड़ेगा आपको नए दोस्त बनाने पड़ेंगे आपको cheer park में enter करना पड़ेगा और ऐसे ही कहीं सारे tax complete करके आप ये ले सकते हो अब बात करते हैं cheer park के बारे में ये option पहली बार इंट्रड्यूस किया गया है game में ये एक virtual park है जहां users बहुत सारे activities कर सकते हैं shooting range में aiming skills practice कर सकते हैं race doing कर सकते हैं और भी कही सारे activities हैं जिस पे आप part ले सकते हो apart from match violence, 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 I don't like it, I avoid जी हाँ game को कम violent बनाने के लिए जब आप game में किसी को मारते हो तब अब से green color का blood निकलेगा instead of red इसके साथ ही आप colors को change भी कर सकते हो yellow, pink और orange में और ये आप settings में जाके colorblind mode option से change कर सकते हो फाइनली limited play time, जी हाँ अब आपको BGMI में play time का limit बिलेगा अगर आप 18 साल से गम उमर के हो तो आपको दिन में 3 गंटे का access मिलेगा और अगर आप 18 साल से उपर के हो तो आपको दिन में 6 गंटे का access मिलेगा उसके उपर आप ये game नहीं खेल सकते हो लेकिन आपको गेम में कितना टाइम बचा ये चेक करने का कोई भी तरीका नहीं दिया गया है I hope कि इस मूब से जो पहले बहुत जादा एडिक्शन होता था लोगो में गेम का तो ये थोड़ा कम हो जाए तो ये थे BGMI के नए वर्जन के चेंजेज आप मुझे कमेंड करके बताना कि आप रेगुलर्ली BGMI खेलते हो या अभी अभी सुरू किया है वीडियो को अच्छा लगें तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्रेब करिए अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए खूस रहो सेफ रहो और चैनल को सब्सक्रेब कर